अपने इलाके से खास वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और नीचे डिप्सक्रिप्सन बॉक्स में लिंक क्लिक कीजिए देश में मोधी सरकार ने जिन वादों के साथ देश की सर्ता समाली थी उनमें एक भी वादा उसका पूरा नहीं हुआ है पिशेश रूप से किसानों, युवाओं, छात्रों, ब्यापारियों, गुंदेलखन के लिए पिशेश रूप से जो उन्होंने यहां पर आकर के वादा किया था चुनावा में यहां के किसानों के लिए पानी, यहां के लोगों के लिए चिकिस्सा, अस्पताल, छात्रों के लिए रोजगार, कोई भी देने में इस अपन नहीं हुई है, लगातार जुमले बाजी कर रही है, इस जुमले बाजी सरकार के जुमले हैं, उसका जुपलता हैं, उसको जागर क जो महिलाओं की रसोई में पूरा पूरा फर करता है इससे हम महिला इती परेशान हैं बड़े उसमें वो जो कह रहे थे कि मुसलिम महिलाओं ने वोड दिया हमें नहीं लगता दिया वोड वो तो सिर्फ मशीनों से जिते हैं हम तो इस पास खुली आवाज में कहेंगी कि मशी करते हैं तो इसलिए नौजवान पड़ते इसलिए पैसा खर्च करते हैं हमारे हिसाब से मोजी सर्कार के गल्टों पे सबसे बड़े उत्पीडल हो रहा है गल्टों को भासे वेगर किया जा रहा है आज दलित के चालिस चालिस घर एक मुस्त दबंग लोग जो है बावुस आपके सिबिल लाइन पाना में जो पसवा जा रहा है उसके पीजे भी दल्टों के बस्तियों को उदा उजाड़ा जा रहा है यहां पर दलित मुस्लिम और तमान के गरीब लोगों कस्तोस और आरे तिन रोज यहां धरना इस्थर पर देखा जा रहा है मोडी सरकार में यह चार साथ जो गुजरे यह बहुत ही दैनी है और आजसा भी लगता है कि आगे आने वाला जो एक वर्ष सेस है इसमें भी वही इस तिता आज आज आएगी कि आज भुक्वई और तवाही लाजारी से जूच करके जो है जैसे किसानात्भत्या कर रहा है इसी तरह जो है इन समस्च्याओं को लेकर के आज भी परिशान हो करके तमाम ऐसे कारणा में करने को तयार हो जाएगा जो सोचा नहीं जा सकता है सर उनीच स हैतारी से लेकर के आज तक इतनी सरकारे आई हैं और चाये वह कांग्रेक कर रहे हो जाये शपा बसिपा के प्रदिश्जीग सरकारे रहे हो या आकटी बरतबार वरतवार भादपक सरकार, सब सरकारों को हमने देखा कि सब विगनिंग से लेकर आज तक भरष्टाचार की अबिरल धारा गंगा की तरह बह रही हैं, उसको रोकने के लिए आज तक ना लोका युक्त न युक्त हुए हैं, और ना उनके रोकने के लिए जो आज तक कोई पहर की गई हैं, एक्छल जिस हिसाब से करनाटक में पूरे हिंदुस्तान के जितने ही पूलिटिशन हैं, सबी लोग अकठा हुए, ये तो खुशी की बात है, लेकिन शर्त इस बात की है कि ये लोगों में आपस में वास्तों में कितना भायचारगी है, कितनी मुहबत है, इसे म मामले को आगे तक बढ़ा के चलें, ये बहुत ही मुश्किल समझ में आ रहा है, पहली बात, दूसरी बात, कि जिस हिसाब से ये लोग एकठा हो करके, एक संदेश दिया पूरे हिंदुस्तान के बाशिंदों को, काश अगर इसी तरीके से 2019 में रहे, तो हमें पूरी उमीद की बास्पा को जो सबक सिखाने का ये लोग कार करेंगे,